नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी एग्जाम रिजल्ट 2024। आखिरकार राजस्थान यूनिवर्सिटी ने यूजी पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है। रिजल्ट कैसे देखना होगा इसके बारे में भी आपको जानकारी वीडियो में देखने के लिए मिलने वाले। जो भी मार्कशीट में जो चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी, क्रेडिट एरन क्या है इसके बारे में भी आपको बताना होगा, फेल होंगे या पास होंगे इसके बारे में भी जानकारी दी जाएगी, ड्यू पेपर कौन कौन से हैं ये कैसे पता करें और आपकी जो नंबर्स हैं वो कितने आ रहे हैं ये कैसे पता करना होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। दोस्तों नॉन कॉलेज के जो एडमिट कार्ड वो भी जारी हो चुके हैं, उसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। रिजल्ट चेक करेंगे, नॉन कॉलेज के एडमिट कार्ड बताऊंगा, उसके बाद में आपको बताने वाला हूँ मार्कशीट में आपके जो नंबर्स हैं किस प्रकार दिए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं आरयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाएंगे, आरयू टाइप करेंगे और उसके बाद में दोस्तों आपके सामने होगी नेक्स्ट स्टेप। जी हाँ दोस्तों, ये है आपके सामने राजस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट। सबसे पहले हम बात करने कर लेते हैं यहाँ पे नॉन कॉलेज की जो एडमिट कार्ड है, क्या करना होगा आपको यूनिविराज डॉट ओ आर जी इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। और जैसे दोस्तों आपने इस पर क्लिक किया आपके सामने होगी नेक्स्ट स्टेप, यानी कि राजस्थान यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट। अब एडमिट कार्ड के लिए आपको जो पैनल दिखाई दे रहा है एन ई पी 2023 और 24, इस पर क्लिक करना होगा। और जैसे दोस्तों आपने इस पर क्लिक किया आपके सामने एक लॉगिन का ऑप्शन आएगा। लॉगिन के ऑप्शन पे क्या करना होगा, क्लिक करना होगा। लॉगिन के ऑप्शन पे जैसे आपने क्लिक किया उसके बाद में आपको क्या करना होगा, यहाँ पे यूज़र नेम, यूज़र नेम और जो आईडी है पासवर्ड लगा के आप अपना यहाँ से एडमिट कार्ड देख पाएंगे। अदरवाइज यूज़र नेम नहीं है तो आप फॉरगेट कर सकते हैं, पासवर्ड भी नहीं है तो फॉरगेट कर सकते हैं और लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ से पता कर सकते हैं सभी चीज़ें जिसके पास कुछ भी नहीं है। ये तो था एडमिट कार्ड। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे रिजल्ट के बारे में कि रिजल्ट आपको कैसे चेक करना होगा। थोड़ा सा आप बैक जाना होगा और जो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक रिजल्ट का ऑप्शन दिखाई देगा आपको। रिजल्ट के ऑप्शन पे क्या करना होगा, क्लिक करना होगा। और दोस्तों आपने जैसे रिजल्ट के ऑप्शन पे क्लिक किया आपके सामने बीकॉम पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर का जो रिजल्ट है जारी कर दिया जाए। जल्दी आपके बीए और बीएससी के जो रिजल्ट है वो भी जारी किए जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बीकॉम पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर का जो रिजल्ट है वो आ चुका है और लगातार छात्र कमेंट कर रहे हैं सर हमारे परसेंटेज का कैसे पता लगाएं कि कौन सा पेपर ड्यू है, किस सब्जेक्ट में हम फेल हैं, फेल भी होंगे या नहीं होंगे फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर और किस प्रकार नंबर यहाँ पे दिए जाएंगे। तो बीकॉम का आ चुका है, ऐसे ही आपको बीए और बीएससी का रिजल्ट भी चेक करना होगा और उसी के अंदर भी सेम मार्कशीट में जो भी नंबर रहेंगे उसी प्रकार आपको यहाँ पे समझना होगा। तो यहाँ पे क्या करना होगा आपको, उस पर क्लिक करके यहाँ पे रोल नंबर डेट ओवर लगा के आप अपना सेमेस्टर का जो रिजल्ट है वो देख पक देख सकते हैं, यानी कि अपने रोल नंबर डेट ओवर लगा के आप अपना रिजल्ट देख पाएंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो मार्कशीट में है वो उसके बारे में।
ये है दोस्तों आपका बीकॉम पार्ट फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर की जो मार्कशीट है उसकी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि इसमें किस प्रकार के यहाँ पे नंबर दिए गए हैं उसके बारे में। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, पूरी मार्कशीट के बारे में समझाऊंगा आपको कि किस तरीके से इसमें नंबर दिए गए हैं। ठीक है, पहले आप इस मार्कशीट के बारे में देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि इसमें किस प्रकार के यहाँ पे दिए गए हैं। अब यहाँ पे जो स्टार लगा हुआ है ये वाला, इसमें क्या आपका पेपर ड्यू रहने वाला है। ये आपका ए ग्रेड दिया है तो आपको छः नंबर मिले हैं। ठीक है, इसी के अंदर वो जीपी आपका बी रहने वाला है, यानी कि लगभग बी। और इसकी हम बात करने वाले हैं, ये भी आपका क्या है, ड्यू है, और इसके अंदर सी दिया गया, यानी कि आप इसमें पास और इसमें बी प्लस दिया गया है, इसमें भी ठीक है। टोटल मिला के आपको क्रेडिट एनर नंबर, जो एनर नंबर है, आपको चौदह नंबर देखने के लिए यहाँ पे मिले हैं। तो इसमें जो ड्यू पेपर है ना, वो आपके सेकंड सेमेस्टर में लगेंगे। सेकंड सेमेस्टर के साथ एग्जाम में लगने वाले हैं। ड्यू पेपर मात्र बा, बात कर रहा हूँ यहाँ पे। ये देख सकते हैं सी ए जो कैंडिडेट हैं, असिस्टेंट कैंडिडेट असेसमेंट है, E O S C end of semester examination. E O S C का मतलब होता है semester examination, end of semester examination. L G का मतलब होता है ग्रेड लेटर होगा, जी पी का मतलब होता है ग्रेड पॉइंट होगा, और डिस्क्लेमर नोट यहाँ पे दिया गया है, वार्निंग भी दी गई है। तो ये था, आप नीचे वाली जो लाइन है इसको भी आप समझ पाएंगे। ठीक है, तो इसके टोटल मिला के बारह इसके क्या है नंबर आए। अब यहाँ पे बात आती है कि फेल होंगे या नहीं होंगे, बिल्कुल नहीं होंगे। फर्स्ट सेमेस्टर में कोई भी छात्र फेल नहीं होने वाला है, ध्यान रखें। सेकंड सेमेस्टर में आपके जो नंबर हैं उस हिसाब से और फर्स्ट सेमेस्टर के नंबर दोनों के ऐड होके फिर आपका रिजल्ट बनने वाला है। फर्स्ट सेमेस्टर में सिर्फ आपको नंबर दिए गए और टोटल क्रेडिट एनर वाले जो नंबर हैं वो जोड़ेंगे और सेकंड वाले में जोड़ेंगे, फिर आपका जो रिजल्ट है वो आने वाला है, कितना परसेंटेज बनेगा सभी डिटेल्स हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो जो ये पेपर हैं ये आपके सेकंड सेमेस्टर के साथ ही लगने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे जैसे खाली जगह है ये वाले, ये तीन तीन पेपर क्या है आपके ड्यू है, फर्स्ट सेकंड थर्ड ये वाले। अब स्टार लगा हुआ है ना, ये पेपर ड्यू है, ये तीनों पेपर आपके क्या है ड्यू है, जो सेकंड सेमेस्टर में लगने वाले हैं। फेल कोई भी छात्र यहाँ पे नहीं किया जाएगा, राजस्थान यूनिवर्सिटी हो चाहे बाकी जितनी भी यूनिवर्सिटी है, सभी यूनिवर्सिटीज़ में कोई भी छात्र फेल नहीं होने वाला है। सेकंड सेमेस्टर में आप इनका एग्ज़ाम दे सकते हैं। ठीक है, ये नंबर है टोटल है, ये लास्ट में फाइनल होंगे, अभी कोई नंबर यहाँ पे फाइनल नहीं होने वाला है। सेकंड और थर्ड जो सेमेस्टर है, फर्स्ट और सेकंड दोनों को मिल मिलाकर ही आपकी परसेंटेज बनेगी। तो सेकंड सेमेस्टर में आप थोड़ा मेहनत कर लीजिए तो अच्छे नंबर आपके आ सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार आपके बी और बीएससी के नंबर भी आने वाला है। तो धैर्य बनाए रखिए, सभी छात्र लगातार कमेंट भी करें सर हमारा क्या होगा, कि हमें फेल हो गया पास हो गया, कैसे पता लगाए। ठीक है, तो ड्यू वाले रहेंगे, बाकी कोई भी छात्र पे फेल नहीं किया जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।